मानव कल्याण और समाज का रास्ता बताने वाले उज्जैन के पूज्य संत बाबा उमाकान्त जी महाराज जी ने भक्तों को संदेश दिया कि बहुत से प्रेमी ये चाहते हैं कि गुरु महाराज बाबा जयगुरुदेव जी का कोई मंदिर बन जाए, तो हम भी चाहते हैं कि मंदिर बन जाए। अगर आप सब प्रेमी मिलकर कोशिश करोगे तो बन जाएगा। ये कार्य कठिन है लेकिन असंभव नहीं है। इसलिए लड़ाई झगड़ा वैमनस वैमनस्यता इसलिए लड़ाई झगड़ा वैमनस्यता छोड़कर आप सब लोग मिलकर चिंतन मनन करें। इसके लिए आपको पांच दिन का समय दिया जाता है।
अब तो हमारे गुरु महाराज के फोटो जगह जगह घरों में लगे हुए हैं, जगह जगह यानी लोग ध्यान कर रहे हैं, याद कर रहे हैं। मंदिर क्यों बनाए जाते थे कि उनके मूर्ति के सामने जब जाएंगे तो वो याद आएंगे। गुरु की मूर्ति लोग लगाते थे कि गुरु का ध्यान कर प्यारे, बिना इसके नहीं छूटना। सबसे पहले गुरु को ध्यान किया जाता था। लेकिन जब से ये कैमरा चला, फोटो घर घर लग गए। तो अब तो इस तरह के मंदिर का कोई संकेत गुरु महाराज की तरफ से या दादा गुरु की तरफ से या किसी भी महापुरुष के तरफ से तरफ से हमको नहीं मिल रहा है कि आप बनाओ। लेकिन प्रेमियों की ये इच्छा है, सत्संगियों की ये इच्छा है जो पुराने हैं कि बनना चाहिए। जो आप समझो बहुत वृद्ध हैं, कई लोगों की खबर मुझे मिली कि चाहते हैं, व्यक्तिगत भी मुझसे लोगों ने कहा कि बन जाए और आप कर सकते हो, बनवा सकते हो, तो आप यानी बनाओ, बनवाओ। आप ये समझो, मैं इससे पहले भी एक बार बोला, उससे भी पहले एक बार बोला, आज मैं तीसरी बार बोल रहा हूँ कि मंदिर तो बन सकता है और मंदिर मथुरा में ही बन सकता है, लेकिन जब आपस में प्रेम हो जाएगा, लड़ाई झगड़ा खत्म हो जाएगा, वैमनस्यता खत्म हो जाएगी और जितने गुरु भक्त हैं सब लोग ये चाहने लगेंगे कि मथुरा में गुरु महाराज का भी मंदिर बन जाए, तब तो बन सकता है। और अगर ये मतभेद रहेगा, ये परेशानियां रहेंगी, ये लड़ाई झगड़ा रहेगा, जो आपस में हानि हो रहा, मुकदमेबाजी रहेगी, तो फिर तो हमको बहुत मुश्किल लग रहा है। अब मैंने पिछली पिछली बार जब मंदिर के बारे में आपसे निवेदन किया था तो कहा था कि भाई मैं बुढ़ा हो गया, और बुढ़ा हो भी गया, बहत्तर साल की उम्र हो गई, फिर भी गुरु महाराज के तरफ जब ध्यान जाता है तो सौ साल से ऊपर उनकी उम्र थी, लेकिन वो हिम्मत के साथ लगे हुए थे, अपने गुरु के आदेश के पालन में लगे हुए थे। तो फिर हम भी अपने को युवा महसूस करने लगते हैं इस मामले में कि हम तो अभी कम उम्र के हैं, वो अपने गुरु के आदेश के पालन में लगे हुए थे, तो हम क्यों न लगे रहें। तो प्रेमियों, हम तो जब तक ये शरीर चलता रहेगा तब तक गुरु महाराज जो आदेश दे गए हैं उसके पालन में हम लगे रहेंगे। लेकिन शरीर की क्षमता होती है, शरीर जब बुढ़ा होने लगता है तो कार्य क्षमता कम हो जाती है, इसलिए भाग दौड़ नहीं कर सकता, ज़्यादा दिल दिमाग दौड़ा नहीं सकता, लगा नहीं सकता, क्योंकि हमारा काम जीवों को बचाना, जीवों को नर्क चौरासी से बचाना, जीवों को अकाल मृत्यु से बचाना, जीवा जीवों को तकलीफों से बचाना, निज घर पहुंचाने का भी काम गुरु महाराज ने यानी सौंप दिया और गुरु महाराज दया दे करके मुझसे करा रहे हैं। तो भाई आप इतने लोग हो, गुरु महाराज के शिष्य हो, अपने को गुरुभक्त कहते हो, आप अपने को गुरु महाराज का शिष्य कहते हो, तो केवल चाहते ही क्यों हो, यानी इच्छा ही क्यों रखते हो कि मंदिर बन जाए? उसके लिए आप प्रयास करो, उसके लिए आप कोशिश करो। मैं कई बार निवेदन इस बात का कर चुका हूँ कि कोई काम असंभव नहीं है, सब चीज़ संभव है। आप ये समझो कठिन तो है, आप ये समझो लड़ाई झगड़ा और ये चीज़ें जो होती है मर्म कटबेबाजी, ये कठिन तो होती हैं, लेकिन सुलझ सकती हैं। तो आप अगर सब लोग मिल करके, यानी जितने भी लोग उसमें हो, चाहे वहाँ के कब्जेदार हो जिनके कब्जे में वहाँ की ज़मीन जायदाद और संस्था की बागडोर है, या जो अपने अधिकार के लिए यानी लड़ रहे हो, कानूनी लड़ाई लड़ रहे हो कि भाई इस पर हमारा अधिकार बनता है, ये जनता की चीज़ है, यह संगत की चीज़ है, उनके अधिकार में रहना चाहिए, उनके हिसाब से यहाँ काम होना चाहिए, या जितने भी आप गुरुभक्त हो, गुरु महाराज के शिष्य हो, और आप लोग चाहते हो कि मथुरा में गुरु महाराज का चिन्ह बने, मंदिर बने, तो आप लोग एक बार प्रयास कर लो और प्रयास करके आप हमको बता दो। देखो, मैं आपको बहुत समय दिया, अब केवल पाँच दिन का समय देता हूँ। पाँच दिन में आप हमको खबर दे दीजिए कि हम लोग ये चाहते हैं कि बने और हम इस समस्या को सुलझा सकते हैं और कौन से तरीके से सुलझा सकते हैं, किस तरह से रास्ता खोल सकते हैं मंदिर बनाने का। तो प्रेमियों, हम पीछे हटने वाले नहीं हैं। हमसे जो हो सकेगा हम यानी अपने तन से भी सेवा करेंगे, मन से भी पूरा सेवा करेंगे और प्रेमियों से मांग करके धन भी हम उसमें लगवा देंगे। लेकिन आप अगर ये सोचो मैं ही सब कुछ करूं, मैं जाऊं, लोगों का पैर पकड़ूं, लोगों को समझाऊं, बताऊं, तो हमारा ये काम रुक जाएगा। इसलिए मैं आपको यानी ये कहूँगा आज कि आप लोग प्रयास करिए। एक निवेदन ये करूँगा कि आप लोग प्रयास करिए, और अगर आप लोग नहीं करोगे, नहीं कोई जवाब दोगे, तो हमको कुछ अब निर्णय लेना ही पड़ेगा, क्योंकि प्रेमियों के प्रेम का दबाव बन रहा है। अब तो गुरु महाराज के जाने के बाद जो नए नामदानी हुए वो लोग भी कहने लग गए कि आप हुक्म करिए, आप कहाँ बनाएंगे, आप कैसे बनाएंगे, हम लोग बनवा देंगे। कह रहे हैं आपने जब अपने दादा गुरु का मंदिर बनवाया, आपने मेहनत किया, तो हम भी यानी बाबा जय गुरुदेव जी महाराज के नाम का मंदिर बनाने में अपना सौभाग्य समझेंगे। तो अब हमारे ऊपर भी प्रेमियों का दबाव प्रेम का पड़ने लग गया, तो हमको भी कुछ अब विचार करने का, निर्णय लेने का यानी समझ लो कि यानी समय आ गया, तो हम भी कुछ निर्णय लेंगे, सोचेंगे, विचार करेंगे। गुरु महाराज तो अपने लिए कुछ कहते ही नहीं थे, कभी नहीं कहा। प्यासे रह गए लेकिन पानी मांग के नहीं पिए गुरु महाराज, ऐसे स्वाभिमानी थे। तो गुरु महाराज तो कुछ कहेंगे नहीं, इशारा भी नहीं कर रहे, न कुछ कह रहे हैं। लेकिन दादा गुरु से मैं प्रार्थना करूंगा कि आप ही गुरु महाराज से पूछ कर बताइए, आप ही कोई आदेश हमको दीजिए, हमको क्या करना है। इसलिए प्रेमियों, आपको आज ये बात बता दे रहा हूँ, आप इतने लोग सुन रहे हो और जो नहीं सुने होंगे उनको भी आप बता देना कि भाई यानी आज सत्रह दिसंबर दो हज़ार बीस को उज्जैन आश्रम से उमाकांत ने यानी ये फरियाद किया है, यानी आप लोगों को ये संदेश दिया है, तो आप सब लोग निर्णय लेकर के उनको बता दो, ये संदेश लोगों तक आप पहुंचा देना।